तो दोस्तों आज 24 नवंबर 2023 बाजार में आज थोड़ा सा वीकनेसेस देखने को मिला, खास करके सेकेंड हाफ में, और at the end Nifty 50 closing दिया उन्नीस हज़ार सात सौ चौरानवे पॉइंट पे, जो कि 19,800 इंपॉर्टेंट लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक करते हुए आके फिर से क्लोजिंग दिया। और क्लोजिंग के समय एकदम फ्लैट में क्लोजिंग हुआ, यानी कोई बहुत बड़ा तेजी ना गिरावट क्लोजिंग के समय एटलीस्ट देखने को नहीं मिला। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल रात की साढ़े दस वाली वीडियो में मेंशन किया था, याद करके देखिए क्या कहा था कि आज आरबीआई के साथ बाकी जो बैंक्स एंड एनबीएफसीज है उनका एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग होने जा रहा है और उस मीटिंग का आउटकम जैसे ही निकलेगा एकदम से इंपैक्ट आपको मार्केट में देखने को मिलेगा, बैंक निफ्टी के अंदर भी, एनबीएफसी सेक्टर के अंदर भी, खास करके निफ्टी फिफ्टी में जरूर देखने को मिलेगा। तो उस टाइम पे हमने देखा था, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। बैंक निफ्टी में देखिए यहाँ पे तो कोई बहुत गिरावट देखने को नहीं मिला, इवन जब ये आउटकम निकला था उस समय के लिए मतलब कुछ बस मिनटों के लिए बस थोड़ा नीचे आया था, उसके बाद एकदम से रिकवरी कर गया था, क्योंकि आउटकम जो था वो दोस्तों बैंक्स के फेवर, फेवर में था बट एनबीएफसी के फेवर में नहीं था। जिस वजह से मैं आपको दिखाता हूँ कि खास करके जो बड़े एनबीएफसी है, जैसे कि आप देख सकते हो Bajaj finance में सुबह से ही थोड़ा बहुत कमजोरी था, खास करके एक या डेढ़ बजे के आसपास से एकदम से गिरावट और क्लोजिंग दिया 0.55% गिरावट के साथ। सेम चीज़ अगर आप देखोगे बजाज फिनसर्व, यहाँ पे भी सेम चीज़ 0.55% गिरावट में क्लोजिंग दिया। ये तो चलो बड़े एनबीएफसी हो गया। थोड़ा सा मिड साइज एनबीएफसी की बात करें, चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट, ये भी आप देख सकते हो, फर्स्ट हाफ में थोड़ा बहुत कमजोरी, सेकेंड हाफ में एकदम से गिरावट और क्लोजिंग दिया 1.73% गिरावट के साथ। सेम चीज़ अगर आप देखोगे छोटे एनबीएफसी, ठीक है, मैं आपको दिखा रहा हूँ एकदम लार्ज बड़े एनबीएफसी, मिड साइज एनबीएफसी और छोटे एनबीएफसी की अगर हम बात करें तो देखिए फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस छोटे एनबीएफसी है, यहाँ पे भी देखिए सेम चीज़ आपको देखने को मिलेगा, फर्स्ट हाफ में थोड़ा सा कमजोरी, सेकेंड हाफ में एकदम से गिरावट और क्लोजिंग दिया 1.26% गिरावट के साथ। अब आइए देख लेते हैं कि बैंक्स की तरफ, मतलब आरबीआई की तरफ से क्या कुछ आउटकम निकला है और इसी टॉपिक को आगे हम बढ़ाएंगे, बट उसके पहले सबको रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो देखिए सबसे पहला न्यूज़ का हेडलाइन है आरबीआई नॉर्म्स, मतलब यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन, जैसे कि बैंक्स में hike rate by 30 to 40 BPS on consumer loan. तो जैसे कि आपको मालूम है कि कोई बैंक्स या एनबीएफसी का मेन रेवेन्यू सोर्स कहाँ आता है, वो है दोस्तों इंटरेस्ट इनकम से, यानी लोन बांट के ब्याज की कमाई। तो यहाँ पे बैंक्स को ये ऑर्डर दिया आरबीआई ने कि चाहे तो वो 30 से लेकर 40 बीपीएस तक जो कंज्यूमर लोन के ऊपर इंटरेस्ट रेट है वो बढ़ा सकते हैं। ये तो पहला वाला न्यूज़ हो गया। अब यहाँ पे हमने लगातार देखा लास्ट कुछ टाइम से खास करके पर्सनल लोन या कंज्यूमर लोन सेगमेंट पे बहुत सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशन काफ़ी स्ट्रिक्ट करने के कारण एनबीएफसी की खास करके दिक्कत हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो RBI risk norms may hit lending to small businesses say NBFC. तो जैसे आपको मालूम हर एक सेक्टर का एक एसोसिएशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एनबीएफसी का जो एसोसिएशन है उनके तरफ से आरबीआई को ये रिक्वेस्ट किया, मैं आपको एक बार थोड़ा पढ़ के सुनाता हूँ ताकि आपको अच्छे से मालूम पड़ जाए। ये देखिए, non banking finance company have written to RBI seeking lower risk weightage on bank loan to NBFCs that lend to small businesses and provided secured loan. Finance company have also sought an appointment with the regulator. ठीक है, उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे जो, अ, चिट्ठी में क्या लिखा था, मतलब यहाँ पे जो मेल पे, we request RBI to re-evaluate the sharp increase in risk weight assigned to bank loan to NBFCs. The measure, uh, inadvertently has the potential to sharp reduce the flow of credit, uh, MSME, self-employed and other sector which rely upon credit from NBFC. तो यहाँ पे एक्चुअली क्या हमने देखा था कि आरबी, आरबीआई ने एक्चुअली बहुत सारे ऐसे जो लोन, खास करके डिजिटल लोन, यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगा आज की डेट पे अगर आप देखोगे, अ, यूट्यूब चैनल के ऊपर भी बार बार ऐड आता है या टीवी में भी बार बार ऐड आता है, जैसे कि एक दो, अ, एग्जांपल देता हूँ, मनी व्यू हो गया, ये सारे जो डिजिटल लोन प्रोवाइडर कंपनीज है, या Bajaj finance भी देते हैं अपनी डिजिटली, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, किसी को पर्सनल लोन चाहिए, ठीक है, किसी को ऐसे छोटे मोटे बिजनेस करने के लिए लोन चाहिए, एक घंटा आधे घंटे में, जो कि ये सारी कंपनी क्लेम करते हैं आपको लोन मिल जाएगा। तो इसके थ्रू क्या हो रहा है, एक तो देखिए लोन के ऊपर जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ रहा है, क्योंकि लोग यहाँ पे मतलब जो डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है, वो बहुत आसान हो जाने के कारण बहुत जल्दी से लोन मिल रहा है। अब वो लोन कैसे वो चुकाएगा, ये सारी चीज़ फ्यूचर में फंसा सकता है। तो बेसिकली ये जो कंज्यूमर है, खास करके जो आज की डेट में यंगस्टर है, उनके ऊपर देखते हुए दोस्तों आरबीआई ने हमने देखा था ये जो नॉर्म्स था यानी जो रूल्स एंड रेगुलेशन को काफ़ी स्ट्रिक्ट करने के कारण खास करके एनबीएफसी सेक्टर को सबसे ज़्यादा दिक्कत सामना करना पड़ा, जिस वजह से हमने आज हमने देखा कि बैंक निफ्टी के अंदर कोई गिरावट नहीं था। जैसे कि आप देख सकते हो बीच में कुछ मिनटों के लिए ये डिसीजन आने के बाद, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे आरबीआई की तरफ से मेंशन किया कि 30 से 40 बीपीएस तक यहाँ पे बढ़ा सकते हो, ऑब्वियसली यहाँ पे फायदा मिलेगा बैंक्स को, ठीक है, बट ये बैंक्स के केस में एनबीएफसी को यहाँ पे मेंशन नहीं किया, पर उसके बाद बैंक्स में एकदम से रिकवरी हुआ और एट द एंड देखिए बैंक निफ्टी भी काफ़ी ऊपर आके क्लोजिंग दिया। But at the same time अगर आप देखोगे ये जो सारे बड़े एनबीएफसीज है इसमें सेकंड हाफ में जब ये आउटकम निकला एकदम से ड्रॉप देखने को मिला। ये हो गया दोस्तों इसके पीछे का मेन रीज़न। अब देखिए बाजार में करेक्शन होने के पीछे और एक रीज़न है, वो है आज बेसिकली आईटी स्टॉक्स के अंदर भी गिरावट हुआ था, जैसे कि बड़े आईटी, अ, कंपनी टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, ये सारे आईटी कंपनी के अंदर भी गिरावट हुआ था। और ओवरऑल बात करें आज आईटी सेक्टर 0.97% ड्रॉप होकर क्लोजिंग था। अब आप पूछोगे ऐसे कैसे हो गया, तो देखिए कल रात में तो हमने देखा था यूएस मार्केट टोटली शट था, मतलब शटडाउन था, बंद था, पर आज सुबह सुबह डॉ जोन्स का जो फ्यूचर था उसमें तेजी जरूर था, जैसे कि आप देख सकते हो अभी भी तेजी है 0.26%। तो आज रात में दोस्तों इसका अपडेट दे दूंगा और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ साढ़े दस के वीडियो जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। आज रात में ये सारे अपडेट मैं आपको दे दूंगा। But at the same time Nasdaq, जिसके ऊपर आपका टेक सेक्टर आईटी सेक्टर लिस्टेड है, समझ सकते हो ना, आईटी सेक्टर लिस्टेड है, वो पर्टिकुलर इंडेक्स मतलब नैसडैक का जो फ्यूचर है उसमें दोस्तों सुबह से ही कमजोरी था। जैसे कि आप देख सकते हो अभी भी मार्जिनल थोड़ा नीचे है, बट स्टिल सुबह में आप देख सकते हो इस पोजीशन पे था, जिस वजह से हमने देखा था कि आईटी सेक्टर्स में थोड़ा गिरावट हुआ था। और दूसरी पॉइंट ये भी है कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील आज थोड़ा सा हमें इंक्रीज होता हुआ नजर आया, मतलब थोड़ा सा स्पाइक किया, ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ 1.19% के आसपास, ठीक है। तो ये सारे रीज़न की वजह से एक्चुअली यूएस मार्केट मतलब जो आईटी स्टॉक्स है इंडिया के, वहाँ पे हमें थोड़ा बहुत कमजोरी या गिरावट देखने को मिला। तो होपफुली दोस्तों आपको समझ आ गया कि क्यों आज मार्केट में थोड़ा बहुत वीकनेसेस था, खास करके एनबीएफसी सेक्टर के लिए, खास करके आईटी सेक्टर के लिए। एनबीएफसी सेक्टर के लिए क्यों मैं आपको बोल दिया, बैंक्स के अंदर क्यों तेज़ी देखने को मिला वो भी मैं आपको क्लियर कर दिया, और आईटीज़ में क्यों हमें गिरावट देखने को मिला वो भी मैं आपको क्लियर कर दिया। अब चलिए देख लेते हैं बाकी सेक्टर का क्या हाल है। ये देखिए आज अगर हम बात करें निफ्टी एफएमसीजी सेक्टर में थोड़ा बहुत कमजोरी के साथ क्लोजिंग था, तो मतलब कुछ कुछ सेक्टर में और भी कमजोरी था, जैसे कि एफएमसीजी सेक्टर में भी कमजोरी था। बैंक निफ्टी आज थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ मूव दिया। अब देखिए बैंक निफ्टी अकेले बहुत कुछ नहीं कर सकते, बट हाँ उसके ऊपर वेटेज बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जिस वजह से हमने देखा कि निफ्टी फिफ्टी जो है एटलीस्ट बहुत ज़्यादा गिरावट में क्लोजिंग नहीं दिया। एनर्जी सेक्टर में भी काफ़ी थोड़ा बहुत हमें गिरावट देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए निफ्टी प्राइवेट बैंक सेक्टर में अच्छा खासा तेज़ी था। बाकी बात करें देखिए निफ्टी हंड्रेड में भी मार्जिनल क्लोजिंग हुआ, निफ्टी फिफ्टी में भी आज हमने देखा marginal closing. Financial service sector में थोड़ा सा इंक्रीज होकर क्लोजिंग दिया। उसके बाद देखिए निफ्टी ऑटो में ये देखिए एकदम मार्जिनल क्लोजिंग। तो ये सब बहुत सारे सेक्टर आज जो कि मार्जिनल क्लोजिंग के साथ क्लोजिंग देखने को मिला, ठीक है। अब चलिए हम बात करेंगे कुछ ऐसे कंपनी की शेयर जो कि आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया। जी हाँ दोस्तों, हम सभी का पसंदीदा कंपनी इस चैनल पे मैं बहुत बार सबको रिकमेंड भी किया था, एच एल। इवन कल रात में भी मैं आपको मेंशन किया था, याद करके देखिए कि एक बहुत बड़ा डील एग्रीमेंट साइन हुआ आई एफ के साथ एच एल का, ठीक है, सुखोई सू थर्टी एम का के ऊपर बेस करके। तो एच एल का शेयर आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया, यानी ब्रेकआउट दिया और शेयर क्लोजिंग भी दिया 4.82% तेजी के साथ। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम एच एल के ऊपर वीडियो लाएंगे, इवन पूरा डिफेंस सेक्टर के ऊपर वीडियो लाएंगे, तो नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है खास करके शेयर होल्डर के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों टीवीएस मोटर are फिर से अपना पुराने हाई को ब्रेक किया, मतलब कल भी हाई टच किया था, फिर से आज एक न्यू हाई टच किया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी दोस्तों वरुण बेवरेज लिमिटेड, ये आज हाई के आसपास जाके क्लोजिंग दिया। और जो चौथा ग्रुप है वह है अदानी। आज अदानी ग्रुप के अंदर दोस्तों बहुत दिनों बाद एक अच्छा स्पाइक देखने को मिला, ठीक है। अदानी एंटरप्राइज की बात करें या पोर्ट की बात करें या ज़्यादातर हमने देखा आज अदानी पावर भी आप देख सकते हो लगभग 4-5% ऊपर जाके क्लोजिंग था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था। बाकी दोस्तों अगर आपको कोई टॉपिक्स के बारे में जानना है, कोई शेयर के बारे में जानना है, प्लीज़ कमेंट के थ्रू जरूर बताइए। अदरवाइज देखिए मुझे मालूम कैसे पड़ेगा आपको कौन से टॉपिक के बारे में जानना है, ठीक है, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।